Hello friends, welcome to my channel baby mommy help. मैं मेघा आपका अपने चैनल में बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। कैसे हैं आप लोग? आई थिंक सभी स्वस्थ होंगे और बहुत ही खुश होंगे। जैसा कि आप लोग टाइटल देखकर समझ ही चुके होंगे कि बच्चे को डायपर पहनाना, दिन भर डायपर पहनाना कितना सही है और कितना गलत, और क्या स्किन को नुकसान पहुंचता है। तो आज के इस वीडियो में आपके लिए पूरी जानकारी लेकर आई हूँ और उम्मीद करूँगी आज का ये वीडियो आप लोगों को अच्छा लगे। अच्छा लगे तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। दोस्तों, जन्म के बाद कुछ महीने तक बच्चा बस दूध पीता है और शूशू पोटी करता है। शुरुआती कुछ महीनों में तो बच्चे दिन में कई बार टॉयलेट कर देते हैं। बच्चा जैसे ही दूध पीता है वैसे शुशु और पोटी कर देता है और बार बार उसके कपड़े बदलने पड़ते हैं, जिससे कि हम लोग काफ़ी परेशान हो जाते हैं और कभी-कभी गीले में रहने की वजह से भी बच्चों को परेशानी हो जाती है। बच्चों को कभी-कभी निमोनिया या बुखार जैसी समस्याएं हो जाती हैं, क्योंकि शुरुआती महीनों में बच्चा हर एक से दो घंटे में दूध पीता है, इसलिए उसे टॉयलेट भी ज़्यादा आता है और इसे सोखने के लिए बच्चे को एक दिन में आठ से दस डायपर की ज़रूरत होती है। लेकिन क्वेश्चन यही उठता है कि क्या बच्चे को रोज़ या पूरा दिन डायपर पहनाकर रखना ठीक है? क्या बच्चे को रोज़ डायपर पहनाना चाहिए? देखिए, रोज़ डायपर इस्तेमाल करना, बच्चे को हर समय डायपर पहनाकर रखना सही नहीं होता है। बच्चे की स्किन बहुत ज़्यादा सेंसिटिव होती है और हर वक्त डायपर पहनाकर रखने से बच्चे को रैशेज़ या स्किन पर जलन हो सकती है। बच्चे की सेंसिटिव स्किन की ज़रूर देखभाल करनी चाहिए। कोशिश करें कि बच्चे को हर वक्त डायपर पहनाकर ना रखें। दिन में कुछ समय बच्चे के लिए डायपर फ्री टाइम ज़रूर दें। कम से कम एक से दो घंटा बच्चे के डायपर को ना पहनाएं। और जब भी आप डायपर पहनाते हैं, या तो डायपर बच्चे की रैशेज़ फ्री क्रीम लगा दें या हल्का सा उसको गीले कपड़े से क्लीन कर दें, जिससे कि बच्चे की स्किन साफ़ रहे और वो रैशेज़ या स्किन रेड होने की समस्या से बच सके। क्योंकि दोस्तों क्या होता है कि सर्दी के मौसम में ये समस्या कम होती है, लेकिन गर्मी में बच्चे को पसीना आता है और डायपर के अंदर गर्मी हो जाने के कारण बच्चे को रैशेज़ की समस्या ज़्यादा हो जाती है। अब बात आती है कि कैसा डायपर चुनें। देखिए, अगर आप बच्चे को रोज़ डायपर पहनाने चाहती हैं या फिर मैं कहूँ कि आप वर्किंग हैं और बच्चे को बार-बार कपड़े नहीं बदल सकते हैं और बच्चे को पूरे दिन डायपर में रखना चाहती हैं, तो आपको अच्छा डायपर चुनना चाहिए। जेल वाला डायपर बच्चों के लिए काफ़ी फ़ायदेमंद रहता है, क्योंकि जेल वाले जो डायपर होते हैं टॉयलेट को अच्छे से सोख लेते हैं और बच्चे की स्किन पर रैशेज़ वगैरह की समस्या जो है काफ़ी हद तक कम होती है।
क्वेश्चन आता है कि कितने समय में बदलना चाहिए डायपर। देखिए, बच्चे दिन भर में पॉटी तो कम करते हैं लेकिन टॉयलेट बार बार करते हैं। डायपर गीला होने पर आपको उसे बदलना है और हर घंटे में आप चेक करती रहें कि डायपर गीला तो नहीं है। नोट करके रखें कि बच्चे का डायपर कितनी कितनी देर में गीला हो जाता है। आप रोज़ यही शेड्यूल फॉलो करें और हो सके तो चार से पाँच घंटे बाद अगर कम भी गीला है, बच्चे ने तीन से चार बार टॉयलेट किया है तो बच्चे का डायपर आप चेंज कर दें। देखिए, थोड़े बड़े बच्चों की तुलना में नवजात बच्चों को जल्दी डायपर बदलने की ज़रूरत होती है क्योंकि उन्हें यूरिन ज़्यादा आता है। इसलिए जन्म के बाद कुछ शुरुआती महीनों में आप बच्चे का डायपर जल्दी जल्दी बदलते रहें। अब बात आती है कि क्या रात में भी डायपर बदलना चाहिए। देखिए, रात को ऐसा डायपर पहनाना चाहिए जो बच्चे को लंबे समय तक सूखा रख सके। इससे आप और आपके बच्चे दोनों ही गहरी नींद में सो पाएंगे। अगर बच्चे की नींद पूरी ना हो तो सुबह बच्चा चिड़चिड़ा रहता है, जिससे आप और बच्चे दोनों का ही दिन खराब होगा और बच्चा भी परेशान रहेगा और बच्चे को संभालने में आप भी काफ़ी परेशान रहेंगी। क्वालिटी पर ध्यान देना बहुत ज़रूरी होता है। देखिए, बच्चा कई घंटे तक एक ही डायपर पहनकर रखता है, अमूमन पूरा दिन भी डायपर में निकल जाता है, इसलिए डायपर की क्वालिटी अच्छी होनी चाहिए। अगर क्वालिटी ख़राब होगी तो बच्चे की स्किन पर रैशेज़ और जलन होने का खतरा होता है। आप बच्चे को हमेशा अच्छे ब्रांडेड और अच्छी क्वालिटी के ही डायपर पहनाएं। इससे बच्चे की मुलायम और सेंसिटिव स्किन ठीक रहेगी और उसे किसी भी तरह की कोई भी समस्या नहीं होगी। अब बात आती है कि बच्चे के डायपर एरिया की केयर कैसे करें। देखिए, डायपर बदलते समय कुछ सेकंड के लिए बच्चे को खुला रखें ताकि डायपर वाली जगह पर हवा लग सके। जब आप डायपर निकालती हैं तो सॉफ्ट टिश्यूज़ या बेबी वाइप से बेबी की स्किन को अच्छे से साफ करें। आप बेबी के डायपर एरिया पर मॉइस्चराइज़र भी लगा सकती हैं, आप रैश, diaper rash cream भी लगा सकती हैं। इस बात का भी ध्यान रखें कि बच्चा ज़्यादा देर तक गीला ना रहे, वरना बच्चे को दाने और रैशेज़ की समस्या ज़्यादा हो सकती है। तो उम्मीद करती हूँ दोस्तों आज का ये वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा हो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करें, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। Thank you for watching Baby Mommy Help. Thank you. नमस्कार।